हर हर महादेव सभी मित्रों को welcome to electronic study YouTube channel. सभी को सुप्रभात। डेली करंट अफेयर्स की सीरीज़ में आज ये हमारी 66 नंबर की वीडियो है और जैसा कि है आज 26 अगस्त, तो आज के इस अपने सेशन में हम 26 अगस्त से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स होंगे उनको देखेंगे। इसके अलावा सेशन के लास्ट में जो हमने कल की वीडियो में करंट अफेयर्स पढ़े थे उसका रिवीजन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये सेशन और देखते हैं पहला करंट अफेयर। पहला दिया हुआ है पश्चिम बंगाल के बारे में। तो ये चर्चा में क्यों रहा है? तो पश्चिम बंगाल की दो महिलाओं को राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार दिया गया है मधुर फ्लोर मैट के निर्माण के लिए। तो ध्यान रखिएगा कि यहाँ की दो महिलाओं को इस वर्ष राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार दिया गया है। अब पश्चिम बंगाल की बात हुई है तो अन्य तथ्य देख लेते हैं। मैंने आपको सरभजा और सरपुरिया मिठाई के बारे में बताया था, तो ये दोनों मिठाइयाँ पश्चिम बंगाल की हैं जिन्हें अभी हाल ही में जीआई टैग प्रदान हुआ है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल में एक नई योजना की शुरुआत हुई है कुछ दिन पहले, जिसका नाम था माँ की रसोई योजना। इसके अलावा एक और योजना थी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, यह भी पश्चिम बंगाल की थी। आगे लिखा हुआ है खेला होवे दिवस के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी पिछले महीने ही जो पश्चिम बंगाल में चुनाव हुए चर्चा में रहे थे काफ़ी। तो यहाँ जो सत्ता में पार्टी है तृणमूल कांग्रेस की, तो इन्होंने चुनावी दौरे के दौरान एक नारा टाइप रखा था खेला होवे, तो उसी के आधार पर उन्होंने घोषणा की थी कि इनकी पार्टी आने के बाद कि अब प्रत्येक वर्ष 16 अगस्त को खेला होवे दिवस मनाया जाएगा। तो इसे भी आप ध्यान रखिएगा, मैं यहाँ पर लिखना भूल गई हूँ, तो इस पर आप 16 अगस्त लिख लीजिएगा कि अब हम खेला होवे दिवस प्रत्येक वर्ष 16 अगस्त को ऑब्जर्व करेंगे। अगला देखते हैं इंटरनेशनल डॉग डे के बारे में, तो ये हम मनाते हैं 26 अगस्त को। फिर दिया हुआ है पवनदीप राजन के बारे में, तो इन्होंने हाल ही में अभी जो इंडियन आइडल सीज़न है इसको जीत लिया है और ये एक संबंध रखते हैं उत्तराखंड से। तो अब इनको उत्तराखंड राज्य के लिए कला, संस्कृति व पर्यटन का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। उत्तराखंड की बात हुई है तो मैंने आपको क्रिप्टोगैमिक गार्डन के बारे में बताया था, जिसका शुरुआत हुआ है पहली बार उत्तराखंड से ही। इसके अलावा पॉलिनेटर पार्क भी उत्तराखंड में ही खोला गया है कुछ दिन पहले। इसके अलावा उत्तराखंड के चमोली ज़िले के माना गांव में भारत के सबसे ऊंचे हर्बल पार्क का भी उद्घाटन कुछ दिन पहले हुआ है। तो एक हो गया हर्बल पार्क, एक हो गया पॉलिनेटर पार्क, इसके अलावा एक हो गया क्रिप्टोगैमिक गार्डन, यह सब खोले गए उत्तराखंड में।
अगला देखते हैं मुल्ला अब्दुल कयूम जाकिर के बारे में। तो यह कौन है? तालिबान के द्वारा अफगानिस्तान में अभी इन्हें अपना रक्षा मंत्री नियुक्त किया गया है। फिर दिया हुआ है आइकॉनिक सप्ताह, तो इसकी शुरुआत की गई है सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत। और ये जो आइकॉनिक सप्ताह होगा ये हम मनाएंगे 23 से लेकर 29 अगस्त के बीच में। इसके अलावा देखिए, मैंने आपको संस्कृत सप्ताह के बारे में बताया था जो मनाया जा रहा था 23 से लेकर माफ़ी चाहिए 19 से लेकर 25 अगस्त के बीच, जिसका उद्देश्य था जो संस्कृत भाषा है इसको बढ़ावा देना। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संस्कृत भाषा को सभी भाषाओं की जननी माना जाता है। इसके लिए यह घोषणा की गई थी कि 19 से लेकर 25 अगस्त तक हम संस्कृत सप्ताह के रूप में ऑब्जर्व करेंगे। अगला देखते हैं, एक सुजलाम अभियान की शुरुआत हुई है जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा, जिसके मंत्री हैं वर्तमान में गजेंद्र सिंह शेखावत। और आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत 100 दिन के लिए इस सुजलाम अभियान की शुरुआत की गई है। इसका उद्देश्य क्या है? तो देश भर में अधिक से अधिक गांव को शौच मुक्त बनाना, यानी कि खुले में शौच मुक्त बनाना इस सुजलाम अभियान का उद्देश्य होगा। और इसके तहत लग करीब 10 लाख सोख गड्ढों का निर्माण किया जाएगा। अगला देखते हैं, दिया हुआ है ओ चंद्रशेखरन के बारे में। तो ये भारत के पूर्व फुटबॉलर और ओलंपियन थे। इनका भी हाल ही में निधन हो गया है और ये संबंध रखते हैं केरल से। फिर दिया हुआ है संदीप बख्शी के बारे में, यह कौन है? तो इन्हें अभी कुछ दिन पहले ही आईसीआईसीआई बैंक के नए एमडी और सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया है। और यहाँ पर नियुक्ति की बात हुई है तो मैंने आपको बताया था बैड बैंक के बारे में, जिसके पहले सीईओ के तौर पर नियुक्त हुए पद्म कुमार मंगलम नायर और फेडरल बैंक के नए एमडी और सीईओ के तौर पर नियुक्त हुए थे श्याम श्रीनिवासन। यदि अन्य नियुक्तियों की बात की जाए तो अभी अभय कुमार सिंह के बारे में हमने पढ़ा था, जिनको सहकारिता मंत्रालय का संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है अभी कुछ दिन पहले ही। ला गणेशन ये मणिपुर राज्य के नए राज्यपाल नियुक्त हुए हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां थी जो हमने पिछले दिनों पढ़ी थी। अगला देखते हैं, अमेरिका में स्थित ओहमियम इंटरनेशनल ने बेंगलुरु में भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर निर्माण इकाई शुरू कर दी है। तो ध्यान रखिएगा, अमेरिका की तरफ से ये कर्नाटक में बनाई जा रही है। और मैंने आपको ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट के बारे में भी बताया था, जो एनटीपीसी के द्वारा स्थापित किया जा रहा है लद्दाख में, तो उसे भी आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा एक ग्रीन हाइड्रोजन परियोजना की भी शुरुआत की गई थी, तो इसकी शुरुआत हुई थी मथुरा से।
अगला देखते हैं अजीत डोभाल के बारे में। तो ये वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। तो राष्ट्रीय सुरक्षा की जिम्मेदारी के लिए ग्यारहवीं ब्रिक्स जो बैठक हुई है तो इसकी अध्यक्षता अजीत डोभाल ने करी है और ये वर्चुअल मीटिंग थी। अगला दिया हुआ है राष्ट्रीय डाटाबेस ई श्रम पोर्टल। तो इसकी अभी कुछ दिन पहले ही शुरुआत हुई है। उद्देश्य क्या है? तो असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के लिए इस पोर्टल की शुरुआत की गई है। तो आज के सेशन में इतना ही। अब जो हमने कल करंट अफेयर्स पढ़ा था एक बार उसका रिवीजन कर लेते हैं। पहला दिया हुआ है अभय कुमार सिंह के बारे में। तो केंद्र सरकार के द्वारा इन्हें सहकारिता मंत्रालय का संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है। मैंने आपको बताया था कि अभी कुछ दिन पहले ही केंद्रीय मंत्रिमंडल में बृहद बदलाव हुआ था और इसके तहत मंत्री भी बदले गए थे और एक नया मंत्रालय बनाया गया था जिसका नाम था सहकारिता मंत्रालय। और सहकारिता मंत्रालय के पहले मंत्री के रूप में नियुक्त हुए थे अमित शाह। तो अब जो सहकारिता मंत्रालय है इसका संयुक्त सचिव बनाया गया है अभय कुमार सिंह को। अगला दिया हुआ है टेकचंद्र जी के बारे में। तो ये कौन है? तो टेकचंद एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता हैं और जो टोक्यो पैरालंपिक होंगे उसमें ये नए ध्वजवाहक होंगे। ध्यान होगा मैंने आपको मरियप्पन थंगावेलु के बारे में बताया था जो कि पैरा एथलीट हाई जंपर हैं। इन्हें टोक्यो पैरालंपिक के ध्वजवाहक के रूप में नामित किया गया था, परंतु इनके किसी कोविड नाइन्टीन संक्रमण से संबंधित व्यक्ति के संपर्क में आ गए थे, जिसके तहत अब ये फैसला लिया गया है कि ये ध्वजवाहक नहीं बनेंगे। इनकी जगह अब टेकचंद्र टोक्यो पैरालंपिक के ध्वजवाहक होंगे। अगला दिया हुआ है वांचुआ महोत्सव 2021 के बारे में। तो ये असम का फसल महोत्सव होता है जो कि टीवा जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। असम से संबंधित यदि तथ्य की बात की जाए तो मैंने बांस औद्योगिक पार्क के बारे में आपको बताया था। इसका शिलान्यास अभी कुछ दिन पहले ही असम में हुआ था। इसके अलावा बंगा सावाम मेला जो कि जम्मू कश्मीर में मनाते हैं और जम्मू कश्मीर का ही एक पर्व है हेरात पर्व। और बोनालू महोत्सव की अगर बात की जाए तो ये मनाया जाता है तेलंगाना में। फिर हमने पढ़ा था ऑपरेशन देवी शक्ति के बारे में। तो विदेश मंत्रालय ने अफगानिस्तान से अपने नागरिकों को निकालने के लिए भारत की तरफ से एक मिशन की शुरुआत की है जिसका नाम रखा गया है ऑपरेशन देवी शक्ति। फिर है नियो बोल्ट के बारे में। तो ये भारत का पहला स्वदेशी मोटर चालित व्हील चेयर होगा और इसको विकसित किया है आईआईटी मद्रास ने। फिर हमने पढ़ा था द कपिल शर्मा स्टोरी के बारे में। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है यह कॉमेडियन कपिल शर्मा की जीवनी है जिसको लिखा गया है अजीतबा बोस के द्वारा। और फिर हमने पढ़ा था सेफ सिटीज़ इंडेक्स 2021, तो इसको जारी करता है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट यानी ई आई यू।
और इसमें पहले स्थान पर जो शहर रहा है, यानी कि जो दुनिया का सबसे सुरक्षित शहर है, वो है कोपेनहेगन। दूसरे नंबर पर रहा है टोरंटो और थर्ड पर रहा है सिंगापुर। और यदि भारत की बात की जाए कि भारत की तरफ से टॉप फिफ्टी में जगह किन शहरों ने बनाई है, तो नई दिल्ली अड़तालीसवें स्थान पर रहा है और मुंबई पचासवें स्थान पर रहा है। फिर हमने पढ़ा था भारतीय स्टेट बैंक के बारे में, तो इन्होंने अपना फ्लोटिंग एटीएम खोला है जो श्रीनगर में डल झील है उस पर हाउस बोट चलती हैं, तो जिसमें लोग रहते हैं और ये पर्यटन जो होते हैं, माफ़ी चाहेंगे, जो पर्यटक होते हैं उनके लिए भी होती है। तो भारतीय स्टेट बैंक के द्वारा इस पर फ्लोटिंग एटीएम की शुरुआत की गई है स्थानीय लोगों और पर्यटकों को सुविधा देने के लिए। अगला है एस एस हकीम के बारे में, तो ये एक फुटबॉलर थे, इनका निधन हो गया है। अच्छा, एक चीज़ मैंने ऑब्जर्व करी, अभी पिछले दिन जितने भी लोगों के निधन हो रहे हैं ज़्यादातर सब फुटबॉलर हैं। गेर्ड मुलर के बारे में मैंने आपको बताया था, और वो भी फुटबॉलर थे जर्मनी के। और उसके बाद गोपाल भेंगरा, वो भी फुटबॉलर थे, उनका भी निधन हो गया है। फिर दिया हुआ है विश्व मद्रास दिवस, ये हम ऑब्जर्व करते हैं 22 अगस्त को। फिर है सनप्योर, जो कि एक खाद्य तेल ब्रांड है, इसके अभी हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त हुए सोनू सूद। फिर है भारत का पहला शराब संग्रहालय खोला गया है गोवा में। यदि गोवा की बात की जाए तो इससे संबंधित दो तथ्य और मैंने आपको पिछले महीने बताए थे कि गोवा पहला राज्य बन गया है जो रेबीज़ मुक्त हो गया है और हर घर जल वाला भी ये पहला राज्य बन गया है भारत का। और वर्तमान में गोवा के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं प्रमोद सावंत, गवर्नर हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद सभी को।